इतिहास के अधिकतर लव स्टोरी को उठा कर देख लीजिए अधिकतर कहानियां तकलीफ और उदासी और बिछणने के गम से भरी हुई है लैला मजन्य की लव स्टोरी हो या सली मनारकली की सभी की कहानी में दर्द है उदासी है लेकिन 14th सेंचुरी की नूरी और शासक जामतमाची की कहानी में सिर्फ और सिर्फ खुशिया है और फुल्फिल्मेंट है नमस्कार मेरे चैनल हिस्ट्रिन माथलोजी में आप सब का स्वाबत है आज हम बताएंगे सिंध प्रांथ के नूरी और जामतमाची की प्रेम कहानी जो किंजर जिल से भी जादा गहरी थी और पाकिस्तान के सिंध प्रांथ के किंजर जिल के वीचो भीच बना जामतमाची द्वारा बनाए गया नूरी का मकपरा आज भी उस गहरे प्रेम की याद दिलाता है इस प्रेम कथा का उल्लेक पाकिस्तान के कवी लेखक अब्दुललतीफ की रचना शाह जो रिसालों में भी मिलता है ये कहानी 14th सेंचूरी की है जब पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सम्मावल्स का साशन था और जामतमाची वहां का साशक था पौरानिक कथाओं के अने सार सिंध के किंजे जील के आसपास मच्वारों की बस्ती थी और हुए मच्छली मार कर अपने जीवन निर्वाह करते थी इसी बस्ति के एक मच्वारे की बेटी थी नूरी कहते हैं कि वो इतनी खुबसुरत थी कि जो एक बार देख ले वो हद प्रभ होकर उसे देखता ही रह जाता था शाशक जामतमाची को खुमने और शिकार करने का बहुत शौक था चुकि जील के आसपास के जंगल शिकार के लिए उत्तम जगा था इसलिए जामतमाची ने वहाँ शिकार करने की योजना बनाई राजा जाम तमाची अपने सैनिकों के साथ शिकार को निकल परा, दिन भर शिकार करने के बाद रात में किंजे जिल की बस्ती में ही रुकने की इच्छा जाहिर की, बस फिर क्या था, मच्छवारे के पूरे गाउं में उत्सव की लहर दौर गई, हर कोई हमारे राजा आ रहे ये सोचकर अपने घरों को सजाने लगा, वहां उसी मच्छवारे की बस्ती में नूरी नाम की लर्की थी, जो बहुत ही खुबसूरत थी, वो अपने पिता के साथ एक छोटे से पूआल यानि फूस के बने हुए घर में रहती थी, वो हर दिन अपने पिता को मच्छली उस थी एकसाइटर थी, उसके मन में तरह-तरह के विचार आ रहे थे, उसने कई लोगों से सुन रखा था कि राजा अच्छे-चे कपड़े पहंगते हैं, सोने के गहनों से लदे रहते हैं, यानि उसका मन भी काफी जिग्वासु था राजा को देखने के लिए, इसलिए व अपने मंत्री के दोरा विभा का प्रस्ताओ नूरी के पिता के पास भीजवाया, जिसे नूरी ने स्विकार कर लिया, राजा जामतमाची इतना खुश था नूरी को अपने पत्नी के रूप में पाकर, कि उसने मच्वारे की बस्ती को पूरी तरह से कर्मुक्त कर दिया, र ये बात जामतमाची को दुल को चुगए और वो नूरी से और अधिक प्रेम करने लगा, लेकिन महल में रहने वाली शासक जामतमाची की अन्य पत्नियों को ये बात चुपती थी, कि एक गरीब मच्वारी की बेटी भला उनकी बराबरी कैसे कर सकती थी, बस क्या था सड़ यंत्रों का सिलसिला शुरू हो गया, अन्य रानिया राजा के मन में नूरी के विरद गलत गलत बात बताने लगी, धीरे धीरे राजा के मन में भी नूरी के लिए शक पैदा होने लगा, क्योंकि नूरी के बारे में जूटी कहानिया सुनकर राजा का विश्वास भी डगम नूरी के बारे में ये कहानी सुनकर हैरान था उसका दिल ये विश्वास नहीं कर पाता था लेकिन उसके दिमाग में शक पैदा हो चुका था तो उसने रंगे हाथ नूरी को पकड़ने का आदेश दे दिया एक बार जब नूरी का भाई नूरी से मिलने आया लोटते समय खोलने का आदेश दिया और जैसे ही वह बक्सा खोला गया मंत्री से लेके राजा तक सभी की नजरे जुग गई उस बक्से में कुछ मचली के काटे और रोटी के टुक्रे थे एक्चुली राजमाल में रहकर वी नूरी अपने किंजर जिल की उस मचली और वहां का खान पा जिन्दा नहीं रही नूरी का किंजर जिल से लगाओ को देखते हुए राजा जामतमाची ने नूरी का मकबरा किंजर जिल के बीचो बीची बनवा दिया जो आज भी सिंद का टूरिस डेस्टिनेशन बना हुआ है सैक्रो लोग हर साल इस मकबरे को देखने के लिए आते है उमीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर पसंद आयती इसे जरूर लाइक कीजिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए तैंक यू